Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज हम लोग देखेंगे Blood test कैसे करते हैं। Blood test एक बहुत ही सिंपल सा प्रोसीजर होता है जिसमें हम लोग क्लाइंट के ब्लड को लेते हैं for the lab analysis like the to examine the blood cells, chemicals, proteins और the other substance. हम लोग Blood test करते क्यों हैं, क्यों करना है हम लोग पेशेंट का Blood test? तो first of all we have to know, we have to diagnose the diseases, to monitor the chronic diseases and to, to find out if treatment for the disease is working और not, and sometime we have to diagnose the bleeding और the clotting disorder. So इस ये, ये सारे पर्पस थे हम लोग Blood test क्यों करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे ही पेशेंट आता है हम पेशेंट को आइडेंटिफिकेशन डेटा से चेक करते हैं, लाइक the patient है कि नहीं है, मतलब वही पेशेंट है कि नहीं है, लाइक उसका नाम, एज, जेंडर, आईपीडी नंबर, इन सबसे हम पेशेंट को चेक करते हैं। पेशेंट वेरिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन वेरिफिकेशन होने के बाद से हम सारे आर्टिकल्स को अरेंज करते हैं जो भी हमको Blood test के दौरान चाहिए होता है। जो उसके बाद से हम पेशेंट को कंफर्टेबल पोजीशन प्रोवाइड करते हैं और पेशेंट के हैंड को, आर्म्स को डिस्टेंड करके देखते हैं कि वेन्स पैल्पेट हो रही हैं कि नहीं, वेन्स प्रॉपर तरीके से मिल रही हैं कि नहीं, और अगर नहीं मिलती है तो आप हाथ को डिस्टेंड कर सकते हो या फिर एंटीक्यूबाइटल रीजन को आप पैल्पेट करके भी देख सकते हो। जैसे कि आप आर्म्स में मीडियन क्यूबाइटल या फिर सिफेलिक वेन या फिर बेसिलिक वेन से ब्लड कलेक्ट कर सकते हो। आपको अगर वेन्स, अ, विजिबल नहीं है तो वेन्स को विजिबल करने के लिए आप टर्निकेट या फिर आप ग्लव्स की हेल्प ले सकते हो। जो एंटीक्यूबाइटल रीजन होता है वहाँ से थ्री फिंगर एबव आपको ग्लव्स या फिर टर्निकेट को टाई करना है, मेकिंग श्योर कि थ्री फिंगर्स एबव हो। जो ग्लव्स हो वो टर्निकेट हो वो बहुत ज़्यादा टाइट ना हो, उसमें एक फिंगर आप ईजिली इंसर्ट कर सकते हो। उसके बाद से आप पेशेंट के हैंड को डिस्टेंड करोगे ताकि जो वेन्स है वहाँ की वो ईजिली विजिबल हो जाए और आप पैल्पेट करके भी चेक कर सकते हो। आपको उसके बाद से क्या करना है, अल्कोहल स्वैब लेना है और या कॉटन स्वैब जिसको हम बोलते हैं। अल्कोहल स्वैब लेने के बाद से आपको क्या करना है कि आपको from the outer centre to periphery जाना है। आपको ऐसे नहीं क्लीन करना है कि, अ, कि एक बार एक स्वैब स्टिक से क्लीन कर दिया, इस तरह से नहीं जाना है। आपको from the centre to the periphery जाना है, मीन्स कि अंदर से बाहर की तरफ, मीन्स कि अंदर का एरिया हमको ज़्यादा क्लीन करना है। उसके बाद से हम लोग को टच नहीं करना है उस एरिया को, नहीं तो फिर से वो एरिया कंटामिनेटेड हो जाना है। इसलिए हम लोग को उस एरिया को टच नहीं करना है। और आपको जो भी सिरिंज आपके पास है तीन एम एल की या पाँच एम एल की, उससे एयर को आप बाहर निकालोगे और उस निडल को इंसर्ट करोगे उस वेन में और धीरे से आप धीरे धीरे करके आप सैंपल को कलेक्ट करोगे। आपको तीन एम एल चाहिए या फिर पाँच एम एल चाहिए, जितने भी सैंपल चाहिए based on the client need की, मीन्स की उसकी नीड कितनी है, लाइक सी बी सी करवाना है, एच आई वी करवाना है, सारे इन्वेस्टिगेशन करवाने हैं, तो three to five M L, सैंपल हम लोग कलेक्ट करते हैं और वहाँ से हम लोग टर्निकेट को खोल देते हैं, ग्लव्स को खोल देंगे और वहाँ पे उस एरिया को प्रेस करके रखना होता है एक मिनट तक या फिर तीस सेकेंड तक। ओके, उसके बाद से सैंपल कलेक्ट करने के बाद से उसको हम लोग E D T A vial या फिर आप प्लेन वायल में दे सकते हो, जितना जो भी नीड है, ग्रे वायल, लेवेंडर वायल, जिस चीज़ की नीड है, जो भी आपको टेस्ट करवाने हैं उस सैम उस वायल में रख के दे देते हैं। और जो वायल होता है मेकिंग श्योर कि उस पर पेशेंट की आइडेंटिफिकेशन डाटा और आईपीडी नंबर उस पर लिखा हो। और उसके बाद से जो भी आप फॉर्म देते हो पेशेंट को, लाइक इन्वेस्टिगेशन के फॉर्म्स जितने भी होते हैं कि आपको क्या क्या पेशेंट को टेस्ट करवाना है, सीबीसी करवाना है, ईएसआर करवाना है, एचआईवी करवाना है, malaria, dengue, liver test, LFT, KFT, जितने भी टेस्ट करवाने हो उस आप फॉर्म में लिख करके लैब में दे दोगे। सो ये प्रोसीजर था।